आज की ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उन सभी के लिए जो कि SEO सीख रहे हैं, क्योंकि इस वीडियो में जैसा आपको टाइटल थंबनेल से पता चल गया होगा, हम बनाने वाले हैं एक SEO report. एक SEO report किस तरह से बनाई जाए, On-Page Off-Page की, टेक्निकल की, क्या-क्या चीज़ें उसमें ऐड हमें करनी है, क्या-क्या बातों का ध्यान रखना है और अल्टीमेटली हमारे क्लाइंट को खुश कैसे करना है, ये सारी चीज़ें हम जानेंगे इस एक वीडियो में। तो चलिए फिर जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं। Hello everyone, I Harmeet welcome you all on WsCube Tech channel. So देखिए, सारा जो SEO का जो कोर्स था, ऑलमोस्ट सभी चीज़ें जो हैं वो मैं कवर करवा चुकी हूँ अलग-अलग वीडियोस में। डिस्क्रिप्शन बॉक्स बॉक्स से आपको कंप्लीट SEO की playlist मिल जाएगी। 2022 के अकॉर्डिंग हमने कंप्लीट SEO का कोर्स करवाया है। अब यहाँ पर कुछ चीज़ें जो टाइम के साथ में चेंज होती रहेंगी तो उनके लिए मैं आपके लिए वीडियोस लाती रहूँगी। कोई और ऐसा टॉपिक जो आपको लगता है कि मैम इस टॉपिक पर आपने बात नहीं की है या फिर ये जो चेकलिस्ट थी SEO की इसमें से ये पॉइंट रह गया है, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, ठीक है। तो मैं आपको उस पर्टिकुलर टॉपिक के लिए कौन सी वीडियो आपको देखनी है वो मैं आपको सजेस्ट कर दूंगी। मतलब जो इतनी वीडियोज़ आई हैं उनमें से कौन सी वीडियो में वो टॉपिक जो है कवर करवाया गया है वो मैं आपको बता दूंगी। और इवन हो सकता है आपके कॉमेंट से हमें कुछ नया आइडिया मिल जाए कि ये भी चीज़ हमें कंसिडर करनी चाहिए, तो कमेंट्स जल्दी जल्दी कर देना। तो जैसा मैंने बताया, आज हम बात करने वाले हैं रिपोर्ट की, ठीक है। अब रिपोर्ट होता क्या है? रिपोर्ट का मतलब किसी को ये बताना कि हमने क्या काम किया है या फिर क्या सिचुएशन है। तो जब भी आप किसी भी बिजनेस का, किसी भी क्लाइंट का, किसी भी वेबसाइट का SEO करते हो तो उस क्लाइंट को हमें टाइम टू टाइम ये बताते रहना पड़ता है कि आखिर हम कर क्या रहे हैं, कितनी आपकी ग्रोथ हुई है, कितनी प्रोग्रेस हमने अचीव की है, क्या हमारे टारगेट्स हैं। तो ये सारी चीज़ें हम उसको अब देखो फ़ोन करके बार बार तो बताएंगे नहीं, जी आपका एक कीवर्ड रैंक कर गया है, जी आज हमने दो जो है आर्टिकल सबमिशन कर रहे हैं, आज हमने जो है ये टाइटल जो है डिस्क्रिप्शन जो है हमने ये चेंज किया है, हम ऐसे तो बताएंगे नहीं। तो हम एक कंप्लीट रिपोर्ट बनाएंगे। अब ये जो रिपोर्ट है ना, ये आप मंथली भी भेज सकते हो, अगर आपका शॉर्ट टर्म क्लाइंट है तो आप वीकली भी भेज सकते हो। अगर आपको लगता है कि हम एक ही बार में सिक्स मंथ की रिपोर्ट भेजेंगे तो वो भी आप कर सकते हो। ये आपकी जो इनिशियल कॉन्वर्सेशन होती है जब भी आप क्लाइंट के साथ बैठते हो या अपने मैनेजर के साथ बैठते हो कि आखिर किस तरह से हमें रिपोर्टिंग करनी है, तो उस टाइम आप डिसाइड कर सकते हो कि कितनी फ्रिक्वेंटली हमारी रिपोर्ट जाएंगी। यूजुअली मंथली रिपोर्ट यहाँ पर जाती है, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको On-Page Off-Page दोनों ही बताऊंगी। और एक और रिपोर्ट होती है जिसे हम ऑडिट रिपोर्ट बोलते हैं, वो मोस्टली जो है मतलब लाइक मेजरली वो जब हम वेबसाइट का प्रोजेक्ट शुरू करते हैं, किसी वेबसाइट पर काम करना शुरू करते हैं, उससे पहले वो ऑडिट रिपोर्ट बनाई जाती है। यानी उसमें हम ये बताते हैं कि आपकी वेबसाइट में क्या-क्या कमियां हैं और हम उसको कैसे सही करेंगे, क्या-क्या काम हम करेंगे। तो उसके लिए मैं एक अलग से वीडियो लेकर आऊंगी, लेकिन उसके लिए आपको थोड़ा सा एनालिटिक्स वाला जो पार्ट है, गूगल एनालिटिक्स, वो सीखना पड़ेगा। सर्च कंसोल हम सीखेंगे, तो उसके लिए अलग कोर्स मैं आपके लिए लेकर आ रही हूँ, ठीक है। तो वो कंप्लीट हो जाएगा तो हम ऑडिट रिपोर्ट पर जाएंगे। तो रिपोर्ट का I guess एक जनरल आइडिया आपको मिल ही गया होगा।
एंड तो चलिए फिर सबसे पहले तो कुछ बातें जान लेते हैं कि आखिर रिपोर्टिंग के टाइम आपको क्या क्या चीज़ें ध्यान रखनी है। तो देखिए सबसे पहले अगर मैं एक डेफिनेशन पर जाऊं कि SEO report क्या होती है तो बहुत ही जल्दी से समझते हैं। So an SEO report is a summary that shows how your site is performing. ये एक ऐसी समरी होती है, ऐसा एक टेक्स्ट होता है या फिर मैं कहूँ ऐसा एक डॉक्यूमेंट होता है जो कि ये बताता है कि आपकी जो साइट है, आपकी जो वेबसाइट है वो किस तरह से परफॉर्म कर रही है, क्या उसकी परफॉर्मेंस है। It is used to display your SEO results on your website. तो जो भी आप SEO कर रहे हो, SEO क्या कर रहे हैं, हम search engine optimization कर रहे हैं, तो आप जो भी अपनी वेबसाइट को ऑप्टिमाइज कर रहे हो उसके जो रिजल्ट्स हैं वो किस तरह से आपकी वेबसाइट पर दिख रहे हैं, यानी क्या आपकी वेबसाइट पर उन SEO जो हम काम कर रहे हैं उनका क्या फायदा वहां पर हो रहा है, बेसिकली क्या इम्पैक्ट जो है हमारे एफर्ट्स डाल रहे हैं। ठीक है, ये आपके क्लाइंट को भेजी जाएगी या फिर अगर आप किसी प्रोजेक्ट को हैंडल कर रहे हो तो आपके जो मैनेजर हैं उनको भेजी जाएगी कि आखिर हमने क्या काम किया है, उसका क्या रिजल्ट आया है। ओके, सो वैसे जो रिपोर्टिंग वाला जो सिस्टम है ये हर फर्म में, हर ऑर्गेनाइजेशन में अलग अलग होता है। हर क्लाइंट के लिए हम एक अलग तरीके से रिपोर्ट बनाते हैं, डिपेंड करता है कि हमने उसको क्या केपीआई जो है प्रॉमिस किया है, उस अकॉर्डिंग हम रिपोर्ट बनाते हैं। यहाँ पर मैं आपको कुछ आइडियाज ऐसे जनरल दूंगी जो कि आपकी हर एक रिपोर्ट के लिए काम करेंगे। आप अपने अकॉर्डिंग जो भी आपके ऑर्गेनाइजेशन में, जो भी आपकी एजेंसी में जिस भी तरह की रिपोर्ट बनाई जाती है आप उसको फॉलो कर सकते हैं। बस ये कुछ चीजें आप ध्यान रखिएगा। ओके, सो अभी एक पार्ट है that is essentials of a perfect SEO report. अगर आप एक SEO report परफेक्टली चाहते हो तो उसके लिए क्या एसेंशियल्स आपको ऐड करने चाहिए। तो सबसे पहले कि स्टार्टिंग में ही अपने जो की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स हैं यानी केपीआई हैं उनको पहले से ही डिफाइन कर लो, पहले से ही क्लियर कर लो कि आखिर अब देखिए केपीआई होता क्या है इसको समझते हैं। तो केपीआई का यहाँ पर मतलब है कि देखिए अब जैसे मान लीजिए कोई चीज है, एक बच्चा है उसकी हाइट बढ़ रही है, तो उसकी जो हाइट जो बढ़ रही है मैं कैसे मेजर करूंगी, जैसे सेंटीमीटर में मैं मेजर करूंगी या मैं इंच में मेजर करूंगी या मैं मीटर में मेजर करूंगी। अगर मैं उस बच्चे की हेल्थ की बात करूं तो उसकी बच्चे की हेल्थ में कैसे मेजर करूंगी, कैसे मैं बताऊंगी ये बच्चा जो है हेल्दी है, कि मैं उसका जो वेट है उसको कंसिडर करूंगी या फिर मैं कितना फ्रिक्वेंटली वो बीमार पड़ रहा है, वो जो रेट ऑफ बीइंग इल है उसको कंसिडर करूंगी, या फिर कोई भी हम ऐसा पार्ट जो है उसको हम कंसिडर कर सकते हैं एक बच्चे की हेल्थ बताते टाइम या उसकी हाइट बताते टाइम। तो वैसे ही एक वेबसाइट की जो हेल्थ है यानी एक वेबसाइट की जो परफॉर्मेंस है उसको आप किस यूनिट में, किस बेसिकली पैरामीटर पर आप जज करोगे। जैसे कि मोस्टली जो केपीआई होता है वेबसाइट के केस में वो होता है ट्रैफिक, कि जितना ज्यादा ट्रैफिक मतलब वेबसाइट उतनी अच्छी परफॉर्म कर रही है। लेकिन ट्रैफिक इकलौता केपीआई नहीं हो सकता। अगर आपके कीवर्ड्स रैंक कर रहे हैं तो वो भी एक केपीआई है। देखिए कीवर्ड तभी रैंक करेंगे, यानी किसी पर्टिकुलर कीवर्ड पर हमारी वेबसाइट रैंक कर रही है तो वो तभी करेगा जब आपने SEO अच्छे से किया होगा। और अल्टीमेटली हम रिपोर्ट में क्या बता रहे हैं कि हमने जो search engine optimization यानी ये जो वर्क किया है, काम किया है, ये कहीं ना कहीं आपको रिजल्ट दे रहा है। तो जो हमारी कीवर्ड रैंकिंग है वो भी एक केपीआई हो सकती है। उसके अलावा लीड्स, लीड्स मतलब कि आपके पास इतना ट्रैफिक आया उसमें से इतने जो हैं आपके जो कस्टमर्स जो हैं वो बन गए हैं, तो ये भी आपका क्या हो सकता है, एक तरह का केपीआई हो सकता है। तो जो भी आपका केपीआई है तो उसको पहले से ही डिफाइंड हो और उसी के बेसिस पर हम अपनी रिपोर्ट बनाएंगे कि आपका ट्रैफिक इतना हमने प्रॉमिस किया था ये इतना हो गया है, आपकी लीड्स इतनी हमने प्रॉमिस की थी ये इतनी हो गई हैं, आपकी जो कीवर्ड रैंकिंग है इन इन कीवर्ड पर ये रैंकिंग बढ़ी है, पहले इस पर्टिकुलर कीवर्ड पर आपकी जो है टेंथ रैंकिंग आ रही थी, अभी उसी पर ही आपकी फोर्थ या फिफ्थ रैंकिंग आ रही है। तो मतलब प्रोग्रेस हमें दिखानी है हमारी रिपोर्ट में, ठीक है। नेक्स्ट चीज आपका ट्रैफिक और ट्रैफिक सोर्स आप बता सकते हो, ठीक है। ट्रैफिक जैसे मैंने बोला कि मोस्ट पॉपुलर केपीआई होती है, यानी इससे जज होता है, मतलब क्लाइंट ऑब्वियस ही बात है अगर क्लाइंट को एक टाइम पर एक महीने में उसका वन थाउजेंड का ट्रैफिक आ रहा था, आपने उसको पाँच हज़ार करके दे दिया, तो डेफिनेटली क्लाइंट को पता चलेगा कि भाई कुछ काम हो रहा है। तो यही आपको करना है, ओके। तो ट्रैफिक सोर्स भी इंपॉर्टेंट है कि ऑर्गेनिक कितना आ रहा है, पेड कितना ट्रैफिक आ रहा है, सोशल मीडिया से कितना आ रहा है, या अदर वेबसाइट से कितना आ रहा है, या गूगल सर्च इंजन से कितना आ रहा है, तो वो हम यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं, ठीक है। अगेन मैंने बोला कर सकते हैं क्योंकि हर किसी का जो काम होता है, हर किसी का जो स्टाइल होता है रिपोर्ट बनाने का, वो अलग-अलग होता है, ओके। नेक्स्ट है कन्वर्जन, कि कितने कन्वर्ट हुए हैं हमारे क्लाइंट्स। अगर ज़्यादातर ये जो चीज़ है ये ई कॉमर्स में देखी जाती है, वैसे बिजनेस साइट में भी आप देख सकते हो, बिजनेस साइट में कितने कॉल्स गए हैं, कितने मेल्स गए हैं, ये सारी चीज़ें हम देख सकते हैं, कितनी क्वेरीज आई हैं, कितने जो हैं हमारे कन्वर्जन फॉर्म्स भरे गए हैं, ये कन्वर्जन हम दिखा सकते हैं। उसके अलावा शो प्रोग्रेस ओवर टाइम। अब देखिए आपको मैंने स्टार्टिंग में ही बताया था कि SEO के रिजल्ट्स दिखने में थोड़ा सा टाइम लगता है, तो ऐसे में ऐसा नहीं है कि भाई अभी तो हमने काम शुरू ही किया, अभी तो एक ही महीना हुआ है और अभी तो आपका क्या ही ग्रोथ हो जाएगी, ऐसा हम क्लाइंट को नहीं बोल सकते हैं। हमें प्रोग्रेस ओवर द टाइम कि देखिए एक हज़ार आपके पहले ट्रैफिक था, अभी एक हज़ार बीस हुआ है, तो ये टाइम के साथ में बढ़ेगा। उसको बताओ कि ओवर द टाइम आपकी क्या ग्रोथ रहने वाली है, एक दिन में आपका कितना रहा है, वीक में कितना रहा है, मंथ में कितना ट्रैफिक रहा है, तो ये ग्रोथ ओवर द टाइम आपको दिखानी है, ठीक है, कि हम इंक्रीजिंग ऑर्डर में ही बढ़ रहे हैं, हम डिक्रीज नहीं हो रहे हैं। कि अगर पहले एक हज़ार था तो हमने एक हज़ार से नौ सौ नहीं करवाए, हमने एक हज़ार से एक हज़ार बीस ही कराए। नेक्स्ट जो मंथ होगा उसमें और ये इंक्रीजिंग ऑर्डर में बढ़ेगा। तो इवन अगर आप मान लीजिए सिक्स्थ मंथ की भी रिपोर्ट भेज रहे हैं ना, तो उसमें भी आप फर्स्ट मंथ से ही चालू करके और अपना ग्राफ की फॉर्म में या फिर पाई चार्ट की फॉर्म में इस तरह से आप अपने जो प्रेजेंटेशन है, अपनी जो रिपोर्ट है उसको और भी अच्छा कर सकते हैं। उसके अलावा बी ट्रांसपेरेंट, क्योंकि देखिए अल्टीमेटली आप क्या कर रहे हो, किसी पर्सन की वेबसाइट को हैंडल कर रहे हो, किसी पर्सन के बिजनेस को हैंडल कर रहे हो, तो उस पर्सन का यानी जो भी आपका क्लाइंट है उसका राइट बनता है, जो भी चीज़ सच सच है वो आप उन्हें बताइए, ट्रांसपेरेंट कीजिए, कुछ भी फेक उनको एनालिसिस मत दीजिए, फेक होप मत दीजिए। अगर आपको लगता है कि कहीं ना कहीं आ, किसी भी वजह से अगर इस बिजनेस में कहीं ना कहीं लैक आ रहा है, लीड्स कम मिल रही हैं, कन्वर्जन कम मिल रहा है, तो आप क्लाइंट के साथ बात कर सकते हो कि हम और क्या इनिशिएटिव ले सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें तभी आएंगी जब आप क्लाइंट के साथ में ट्रांसपेरेंट रहोगे। फॉल्स होप्स नहीं देनी है क्लाइंट को, जो भी हमारी सिचुएशन है वो हम उनके साथ बताएंगे। वैसे ये सारी जितनी भी चीज़ें हैं ना, ये जब आप गूगल एनालिटिक्स समझेंगे ना तो आपको काफ़ी अच्छे से समझ में आएंगी। अगर ऑलरेडी आप गूगल एनालिटिक्स देख चुके हो तो वेल एंड गुड, नहीं तो बहुत ही जल्दी मैं आपके लिए एक पूरा कोर्स लेकर आने वाली हूँ, ठीक है, जिसमें हम गूगल एनालिटिक्स, सर्च कंसोल सभी समझेंगे। ओके, चलिए, तो ये तो हो गया जी, ये ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। इसके अलावा कोई और पॉइंट आपको लगता है कि नहीं रिपोर्ट बनाते टाइम ये चीज़ का हमें ध्यान रखना चाहिए, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। एंड अब जैसे मैंने आपको बोला कि कुछ सैंपल रिपोर्ट्स भी मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, कैसे हम इन्हें बनाएंगे, क्या क्या चीज़ें ध्यान रखेंगे, तो चलिए फिर रिपोर्ट्स देखते हैं। तो देख सकते हैं आप स्क्रीन पर, जैसे कि ये हमारा एक प्रोजेक्ट है, ठीक है। तो मैं आपके साथ दो प्रोजेक्ट जो हैं वो शेयर करने वाली हूँ कि कैसे हम इसकी रिपोर्टिंग करते हैं। कुछ चीज़ें मैंने यहाँ पर चेंज कर दी हैं due to some privacy issue. So ये जैसे हमारे एक क्लाइंट थे, सबसे पहले जैसे हमने ये जो प्लेटफॉर्म यूज़ किया है ये है गूगल शीट्स। आप सेम चीज़ को एक्सेल पर भी कर सकते हो, लेकिन गूगल शीट पर यह है क्लाइंट के साथ आप शेयर कर सकते हो, क्लाइंट उसमें कुछ मार्किंग कर सकता है, या फिर जब एक बहुत बड़ी टीम काम करती है तो ऐसे केस में हम आ, सिर्फ एक पर्सन के पास एक्सेस नहीं होना चाहिए शीट का, बल्कि सबके पास होना चाहिए, क्योंकि सब काम अपना अलग कर रहे हैं। कोई Content Writing वाला काम कर रहा है, Off-Page कोई और कर रहा है, टेक्निकल कोई और कर रहा है, On-Page कोई और कर रहा है। तो इसीलिए जो है हम गूगल शीट का यूज़ करते हैं जिससे वो हम सबके साथ शेयर कर सकें, ठीक है। सो देखिए जैसे ये एक शीट है, सबसे पहले ये है डैशबोर्ड। डैशबोर्ड पर आपकी जो भी मेजर डिटेल्स हैं कि प्रोजेक्ट कब चालू हुआ, यूआरएल क्या है, क्लाइंट क्या है, क्लाइंट का नाम क्या है, एड्रेस क्या है, जीमेल आईडी, पासवर्ड, जितने भी जो हमने, जैसे मैंने आपको बताया था कि कोई भी जो प्रोजेक्ट स्टार्ट करने से पहले आप जो है एक पर्टिकुलर जीमेल आईडी जो है वो क्लाइंट से मांग लें कि एक जीमेल आईडी हमें दे दीजिए जिस पर हम काम करेंगे। ये आप खुद भी बना सकते हैं और क्लाइंट को इन्फॉर्म कर सकते हैं। उसके साथ ही एक फ़ोन नंबर भी हमारा होगा जिसे हम हर जगह यूज़ करेंगे। तो इसीलिए हमारे पास एक जीमेल आईडी पर्टिकुलरली एक प्रोजेक्ट को डेडिकेटेड होनी चाहिए, एक फ़ोन नंबर होना चाहिए, तो वो हमने कर लिया। उसके अलावा अगर हम कोई टूल्स वगैरह यूज़ कर रहे हैं तो उसका आईडी पासवर्ड भी इसमें हम ऐड कर सकते हैं, वो मैंने हटा दिया है due to some privacy issue, so obviously बात है। सो, इस तरह से ये जो है हमारी आ जाएगी। उसके अलावा कुछ भी आप डैशबोर्ड पर अपनी तरह से ऐड कर सकते हो, जैसे कि ये ऑफ पेज स्ट्रैटेजी है कि Off-Page स्ट्रैटेजी में हम क्या मतलब चीज़ें जो हैं कंसिडर करेंगे। जैसे हम डेली के जो है कम से कम तीन जो है सोशल बुक मार्किंग करेंगे, क्लासिफाइड तीन पोस्ट करेंगे, इमेज सबमिशन फाइव करेंगे। तो ये हमने एक बना रखा है। और मंथली जो है एटलीस्ट हम फाइव हंड्रेड क्वालिटी बैकलिंक जो है क्रिएट करेंगे। ये Off-Page की स्ट्रैटेजी है। बाकी On-Page तो जैसा आपको पता ही है कि आ, मतलब वंस इन अ वाइल होता है, यानी ऐसा नहीं है कि आपको डेली On-Page करना होगा। स्टार्टिंग में ही हम On-Page जो है, जो भी टेक्निकल फॉल्ट्स हैं, जो भी आपकी वेबसाइट में जो भी चेंजेस हमें करने हैं वो हम सारे पहले कर देते हैं, और फिर जो फ्रिक्वेंटली जो टाइम जो काम चलता रहता है वो Off-Page पे चलता रहता है, ठीक है। सो सिंपल सी चीज़ है। ओके, सो ये हमारा डैशबोर्ड हो गया। तो इस तरह से सबसे पहले जो आपको स्लाइड है वो डैशबोर्ड पर बनानी पड़ेगी। नेक्स्ट जो हमारी पेज आ जाता है इसमें वो है कीवर्ड्स का। तो ये है हमारी कीवर्ड्स की रैंकिंग, ठीक है, कि ये हमारे जो है कीवर्ड्स हैं, इन कीवर्ड्स पर ये जो पेजेस हैं, ये हमने ये पेजेस टारगेट किए हुए हैं और ये टाइम के साथ में आप देखोगे तो इनकी रैंकिंग जो है वो यहाँ पर चेंज हो रही है, ठीक है। तो ये जो पूरी ट्रांसपेरेंसी है, आप देखो हो सकता है कई कई जो ऐसे कीवर्ड्स होंगे जिन पे आप, आपकी रैंकिंग जो है डिक्रीज भी हो रही होगी। ऑब्वियसली बात है क्योंकि आपने कीवर्ड चेंज किए हैं तो डिक्रीज भी हो रही होगी कुछ कीवर्ड्स पर, कुछ पर इंक्रीज भी हो रही होगी, ठीक है। तो ये पूरी ट्रांसपेरेंसी आपको यहाँ पर रखनी है। फिर लास्ट में जो अभी जैसे अप्रैल का अगर मैं बात करूँ तो ये देखिए फाइनल जो हमारा आ गया है वो ये वाली मतलब रैंकिंग आ गई है, ठीक है। तो ये आप अपने क्लाइंट के साथ शेयर करेंगे, ओके जी। नेक्स्ट ये जैसे कीवर्ड्स रैंकिंग है तो ये यहाँ पर हमने कुछ पेजेस ऐड किए हुए हैं। तो ये जैसे एक जो पेज है ये ऐड कर रखा है that is for March 2022 report. अब इसमें जो हमारे जो भी हमने लिंक्स क्रिएट कर रहे हैं ना उनकी स्टेटस हमने शेयर किया है, क्योंकि कीवर्ड्स तो हम यहाँ पर शेयर कर रहे हैं, ठीक है, ये हमने शेयर किया है। अदरवाइज एक गूगल एनालिटिक्स का पार्ट उसमें आएगा जिसमें हमें डेटा भी थोड़ा क्लाइंट को दिखाना होता है कि आखिर जो है आपकी जो कितना ट्रैफिक आ रहा है, क्या आ रहा है, वो हम यहाँ पर शो करते हैं, ओके। उसके अलावा ये On-Page SEO है। अब On-Page SEO में देखिए आप अलग अलग पेजेस भी बना सकते हैं। अगर आपकी वेबसाइट पर कम पेजेस हैं तो आप अलग अलग इनकी जो पेजेस हैं वो रख सकते हैं, लेकिन यहाँ पर हमने जो है जितने भी पेजेस हैं वो यहाँ पर लिख दिए, उनका क्या टाइटल होना चाहिए, क्या डिस्क्रिप्शन होना चाहिए, वो हमने यहाँ पर लिख दिया है, ठीक है। सो ये बिल्कुल कीवर्ड रिसर्च के बाद ही आपको चीजें करनी है, ओके। तो हर पेज का आप देखेंगे तो काफी जो बड़ा ये वेबसाइट है तो इनके सभी पेजेस का जो भी इंपॉर्टेंट पेजेस हैं उनका हमने यहाँ पर टाइटल डिस्क्रिप्शन लिख दिया है। अभी देखिए यहाँ पर आपने एक चीज नोटिस करी होगी, यहाँ पर सिर्फ टाइटल डिस्क्रिप्शन पर ही काम हुआ है, बाकी चीजें इसमें इंक्लूड नहीं हुई। रीजन बीइंग कि यहाँ पर जरूरत नहीं थी इस वेबसाइट पर। लेकिन जो मैं आपको बोला कि दो प्रोजेक्ट्स मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, तो दूसरे प्रोजेक्ट में मैं आपको बताऊंगी वहां पर हमने एच वन एच टू सब कुछ ऐड किया है, ठीक है। तो यहाँ पर इतनी जरूरत थी नहीं क्योंकि वेबसाइट पर इतना कॉन्टेंट नहीं था, कोर्सेज वाली वेबसाइट थी ये, ठीक है। तो इसलिए हमने उस पार्ट को स्किप किया। और उसके अलावा जो कुछ ऐसी चीजें थी जैसे 301 रीडायरेक्शन कहीं लगाना था तो यो ये हमने शेयर किया है, टू टाइटल टैग्स थे कहीं पर तो वो हमने यहाँ पर रिमूव करवाने के लिए बोला है, ओके। तो आप देख सकते हैं कि On-Page में इस वेबसाइट पर इतना काम हुआ है, ठीक है। लेकिन हम सारी चीजें पढ़ चुके हैं, कैसे टाइटल लिखना है, डिस्क्रिप्शन कितना लिखना है, क्या उसकी लेंथ होनी चाहिए, 301 रीडायरेक्शन क्या होता है, सारी चीजें समझ चुके हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स से आप playlist का लिंक उठा लो, सारी वीडियोस देखना, ओके। नेक्स्ट ये हमारा ऑफ पेज है। अब देखिए On-Page और Off-Page की अलग अलग जो है आप शीट्स बना सकते हैं, लेकिन ये हमने कंबाइन ही इसमें रखा हुआ है just to avoid any confusion. So देखिए ये इमेज सबमिशन है, तो यहाँ पर ये क्या क्या इमेज जो है सबमिट हुई है, उनका लैंडिंग पेज क्या है, कीवर्ड हमने क्या टारगेट किया है और स्टेटस उनका क्या है। कई सारे ऐसे भी लिंक्स होंगे जो या तो किसी वजह से रिमूव हो जाएंगे तो आप उसको इनएक्टिव कर सकते हो। शीट में से मत हटाइएगा क्योंकि वो हमारा एक काम है जो हमने काम किया है वो शो होना चाहिए हमारी शीट में, तो भले अभी वो इनएक्टिव हो गया तो आप इसका स्टेटस जो है इनएक्टिव डाल सकते हो, ओके। वैसे ही हमारा एस बी एम यानी सोशल बुक मार्किंग है, ओके। तो ये हम क्या कर रहे हैं, इस तरह से आपको ये प्रेजेंट करना है टाइम के साथ में जो जो आप कर रहे हैं, और ये सारे जो है लैंडिंग पेजेस के साथ होना चाहिए जिससे कि क्लाइंट कोई भी ये जो लिंक है इसको ओपन करके देख सके कि आखिर क्या काम आपने यहाँ पर किया है। तो ये आप देख सकते हैं, ओके। चलिए सो, इसीलिए इस तरह से हमें ये सबमिट करनी है। नेक्स्ट हम देखेंगे तो एसबीएम के बाद में आर्टिकल सबमिशन है, तो देखिए कौन कौन से आर्टिकल सबमिट हुए हैं, उनका टाइटल क्या रहा है, कीवर्ड हमने क्या टारगेट किया है, लैंडिंग पेज यहाँ पर दिया हुआ है, ओके, और उसी के साथ साथ हमने स्टेटस भी किया। अब देखिए जैसे ये रेड हो गया तो मतलब ये डिलीट हो गया, किसी भी वजह से डिलीट हो सकता है, ऐसा जरूरी नहीं है आप दिन के अगर पांच जो आर्टिकल दिख रहे हो पांचों के पांचों सब पब्लिश हो जाएंगे। तो जैसे ये डिलीट हो चुका है तो इसको हमने कर दिया। उसके अलावा जिनको रेड मार्क किया हुआ है वो अभी तक एक्सेप्ट नहीं हुए हैं, ठीक है, तो इसलिए हमने इनको ऐसे रेड मार्क कर रखा है। उसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे तो क्लासिफाइड्स हैं, तो सेम ये Off-Page वाली जो जितनी भी टेक्निक्स मैंने आपको बताई थी, जरूरी नहीं है सारी यूज हो, लेकिन मोस्टली जो है हमने यूज की हैं। तो ये यहाँ पर कुछ सजेस्टिव आर्टिकल्स हैं कि अगर मान लीजिए कंटेंट राइटर उन्हीं का ही है, मतलब क्लाइंट का ही है, तो हम उनको कोई सजेशन दे रहे हैं कि इस तरह से आप जो है आर्टिकल लिख सकते हैं, कुछ इस तरह के हमें चीजें चाहिए, ठीक है, तो दैट्स कंप्लीटली ऑप्शनल। उसके अलावा ये हमारे कोरा पर हो गए, कोरा पर क्या क्वेश्चन का आंसर दिया है उसका हमारा जो लैंडिंग पेज है वो भी हमने यहाँ पर शेयर किया है। उसके अलावा पीपीटी, पीडीएफ और वीडियो सबमिशन की एक ही शीट बना दी है, तो आप अपने अकॉर्डिंग इसको रख सकते हो। ये देखिए ये वेबसाइट है, इस पर ये लिंक यानी लैंडिंग पेज यहाँ पर शेयर हुआ है, ओके, और उसी के साथ ही कीवर्ड हमने टारगेट किया है, टाइटल हमने ये लिखा है। उसी के साथ ही लोकल लिस्टिंग की डिफरेंट डिफरेंट जो ऐसी साइट्स हैं जहां पर आप अपने बिजनेस को जो है लिस्ट कर सकते हो, वो हमने यहाँ पर किया है। तो यहाँ पर जहां जहां भी पेंडिंग फॉर अप्रूवल है, जहां पर भी एक्टिव है, वो हम यहाँ पर शेयर करने वाले हैं, ठीक है जी। उसके अलावा हमने कॉम्पिटिटर एनालिसिस किया था, तो कॉम्पिटिटर्स के जितने भी हमारे बैकलिंक्स यहाँ पर आए थे, जो अच्छे बैकलिंक्स थे, क्वालिटी बैकलिंक्स थे, उनको हमने यहाँ पर सेव करके रखा हुआ है कि यहाँ पर हम भी अपने बैकलिंक्स जो है बना सकते हैं, ओके। सो ये हमारी जो ये साइट है लाइक लॉ प्रेप ट्यूटोरियल, इसका मैंने आपको एक रिपोर्ट दिखाई, आई होप कुछ आपने इससे जरूर सीखा होगा। तो नेक्स्ट जो प्रोजेक्ट मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगी that is of a school, एक स्कूल कॉलेज का जो है ये साइट है। तो सबसे पहले तो आप देखेंगे तो यहाँ पर ये वेबसाइट ऑडिट आ गई, तो वेबसाइट ऑडिट के लिए मैं आपके लिए नेक्स्ट रिपोर्ट लेकर आऊंगी जहां पर ऑडिट रिपोर्ट हम बनाते हैं, तो हमने इसी में मर्ज कर दिए आपकी वेबसाइट में क्या क्या चीजें जो हैं वो प्रॉब्लम कर रही हैं, तो इस वजह से वो हमने उनको बताया है, क्योंकि अल्टीमेटली क्लाइंट हमें काम कब देगा, क्लाइंट काम तभी देगा जब हम उनसे बताएंगे कि आपकी वेबसाइट में ये प्रॉब्लम है, हम उसे ठीक कर सकते हैं, ठीक है। सो नेक्स्ट आप देखिएगा तो इसका On-Page इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर ऑलमोस्ट सभी चीजें कवर हुई हैं। तो देखिए जैसे ये पेज है, इस पेज का टाइटल ये रखना है, डिस्क्रिप्शन ये रखना है, एच वन टैग, और इसको हमें स्ट्रॉन्ग टैग भी हमने मेंशन किया है, स्ट्रॉन्ग टैग मतलब इसको हाईलाइट कीजिएगा, ठीक है। तो ये स्ट्रॉन्ग टैग हमने किया है, एस टू टैग ये होना चाहिए, एस थ्री टैग ये होना चाहिए। उसी के साथ ही ये जो आपकी इस वेबसाइट पर जो भी इमेजेस लगी हुई हैं उन इमेजेस पर ये ऑल टैग आना चाहिए, यानी ये इमेज है इसके ऊपर ये ऑल टैग आएगा, ये इमेज है इसके ऊपर ये आ, हमारा टैग आ जाएगा, तो ये हमने जरूर लिखना है। उसी के साथ ही इस पर जो भी मेटा रोबोट टैग लगेगा, यानी मेटा रोबोट टैग मतलब इसको ये जो जो भी यहाँ पर इमेजेस हैं, जो भी कंटेंट है इस वेब पेज पर, जो भी इंटरनल लिंक्स लगे हुए हैं, उन सभी को आपको इंडेक्स भी करना है और फॉलो भी करना है। ये यहाँ पर मेटा रिपोर्ट टैग जो है आपको लगाना है, ठीक है। तो क्योंकि हम जितने भी अभी तक हमने पढ़ा था कि no follow do follow tags पढ़े थे, तो वैसे ही इंडेक्स और नो इंडेक्स टैग भी होता है। तो इस पर्टिकुलर वेब पेज पर जितना भी कंटेंट है, चाहे कोई इमेज है, चाहे कोई और लिंक्स अटैच्ड है किसी दूसरे पेज के, उन सभी को इंडेक्स और फॉलो दोनों ही करना है। ओके, उसके अलावा कैनोनिकल टैग है, तो कैनोनिकल टैग लगा हुआ है, नहीं लगा हुआ तो मैंने आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ कैसे आप कैनोनिकल टैग जो है इनको सजेस्ट करेंगे। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स से playlist का लिंक उठा लो, वहां पर कैनोनिकल टैग वाली वीडियो जरूर देख लेना। ओके, चलिए उसके अलावा ओजी ग्राफ है, तो ओजी ग्राफ में देखो image, description missing, change title, ये हमें बताना है। वैसे मैं आपको अभी टेक्निकल SEO में ले जाऊंगी, तो ओजी ग्राफ का हमने टैग भी उनको बनाकर दिया हुआ है। उसके अलावा ट्विटर ग्राफ भी, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि डिफॉल्ट तो अवेलेबल है, लेकिन हमें एक न्यू जनरेट करना पड़ेगा। वैसे ही आप देखेंगे तो सभी पेजेस की पूरी जो इन्फॉर्मेशन है हमने यहाँ पर दे रखी है। ओके, सो एक idea I hope on page का आपका अच्छे से क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट जो है टेक्निकल SEO, तो ये देखिए टेक्निकल SEO में कुछ इंप्लीमेंटेशन हमें करना पड़ेगा। जैसे कि अगर मैं बात करूं सर्च कंसोल की, एनालिटिक्स की, जीटीएम की, तो ये तीनों ही अपडेटेड है, ठीक है। तो इसके लिए अलग अलग कोर्सेज मैं आपके लिए लेकर आ रही हूँ। उसी के साथ ही साइट मैप डॉट एक्सएमएल, तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि ये साइट मैप अवेलेबल है, लेकिन इसमें कई सारे ऐसे पेजेस हैं जो कि एग्जिस्ट नहीं कर रहे हैं, तो इसीलिए हमें नया बनाना पड़ेगा। तो हम साइट मैप को न्यू क्रिएट करेंगे और साइट मैप इस तरह से जो लिंक है इनके साथ शेयर कर देंगे। उसी के साथ ही स्कीमा, ये देखिए हमने जनरेट करके दिया हुआ है। अगर आपने स्कीमा नहीं पढ़ा तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स से playlist का लिंक उठा लो, स्कीमा या फिर स्ट्रक्चर डेटा के नाम से वीडियो होगी उसको जरूर देखना। उसी के साथ ही हम यहाँ पर देखेंगे तो ये यहाँ पर स्कीमा जो है लगाना है, ये सभी पेजेस में, होम पेजेस में लगेगा तो ऑब्वियसली सारे पेजेस में लग जाएगा। उसके साथ ही हमारे कुछ लिंक्स ब्रोकन हैं, तो ये ब्रोकन लिंक्स की जो हमने शीट है इनको अलग से बनाकर दे दी है कि इनको आप या तो रिमूव करवाइए या फिर इनको ठीक कीजिए। डुप्लीकेट लिंक्स हैं तो इनको हम डिलीट करने के लिए बोलेंगे। ओके, सो ये कुछ जो है टेक्निकल SEO में चीजें हैं, लेकिन टेक्निकल SEO का कंप्लीट कोर्स हम समझ चुके हैं जहाँ पे हमने एक एक चीज अच्छे से समझी है। तो बहुत सारी ऐसी चीजें होंगी जिसमें आपको प्रॉब्लम आएगी, तो आप डेफिनेटली क्या कर सकते हो, उनमें से जो भी वेबसाइट में कमी है, टेक्निकल फॉल्ट है, उनको आप सजेस्ट कर सकते हो, ठीक है। उसी के साथ ही ये रैंकिंग है, रैंकिंग तो मैं आपको बता चुकी हूँ कि जैसे अभी मान लीजिए ये एक न्यू साइट थी, तो इनिशियल रैंकिंग मतलब जब हमने प्रोजेक्ट उठाया था तब इनकी रैंकिंग जो है कुछ इस थी, और इस तरीके से ये जो है इंप्रूव हो रही है। तो इवन अगर मान लीजिए अब जैसे मान लो यहाँ पर 36 पे था, सबसे पहले स्टार्टिंग में 62 रैंकिंग थी इसकी, फिर 44 हुआ, फिर 43 हुआ, फिर 36 हुआ, तो अब यहाँ पर जैसे 37 हुआ है तो भले एक इंक्रीज हुआ है, लेकिन यहाँ पे हमें इसको शो करना पड़ेगा क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया ट्रांसपेरेंसी जरूर रखनी है। कहीं पर आपकी अच्छी ग्रोथ होगी कई कीवर्ड्स पर, कहीं पर नहीं होगी, तो ट्रांसपेरेंसी आपको जरूर रखनी है। तो I hope ये दोनों जो प्रोजेक्ट्स मैंने आपके साथ शेयर किए इनसे आपका जो रिपोर्टिंग वाला आइडिया है वो काफ़ी हद तक क्लियर हुआ होगा।
उसी के साथ ही जो हमारा SEO का कोर्स था उसमें काफ़ी सारी चीज़ें जो हैं क्लियर हुई होंगी। आप मुझे डेफिनेटली बताइएगा कि कोर्स आपके लिए कैसा रहा। अभी ऐसा नहीं है कि SEO पूरा कंप्लीट खत्म हो गया, अभी बहुत सारी चीज़ें हमें करनी है, काफ़ी सारे practical प्रोजेक्ट्स हम करेंगे, उसी के साथ में हम गूगल एनालिटिक्स समझेंगे, टैग मैनेजर समझेंगे, साथ ही हम सर्च कंसोल समझेंगे। तो ये सारी चीज़ें समझने के बाद में कंबाइन जब हम इसे SEO से करेंगे तभी हमारा SEO की जो अंडरस्टैंडिंग है वो बेटर हो पाएगी। आई होप इस वीडियो में आपने कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीखा होगा। मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको कैसी लगी ये वीडियो और आपने क्या नया इस वीडियो से सीखा। एंड अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा and don't forget to subscribe WsCube Tech channel. Thank you so much.